और बात अब जन सरोकार की बता देते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाए कि अगर डॉक्टर्स को लापरवाही के लिए उपभोक्ता अदालतों में लाया जा सकता है तो खराब सेवा के लिए वकीलों पर मुकदमा क्यों नहीं चलाया जा सकता। राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग के 2007 के इस फैसले पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सवाल यह है कि क्या वकीलों को मिली फीस को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत सेवा के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। और बार काउंसिल ऑफ इंडिया के मुताबिक देश में इस वक्त तकरीबन 13 लाख वकील हैं। और इस पर हमारे सहयोगी Ashish Bhargava ने बात की सुप्रीम कोर्ट के वकील नीरज गुप्ता से, आइए सुनते हैं।
हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट में वकील नीरज गुप्ता साहब हैं। बहुत साल से आप यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं, इसके क्या मायने हैं? आम लोगों को अगर हम समझाएं तो इसके क्या मतलब है इसका?
देखिए, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में सर्विसेज अगर पेड हैं या पार्टली पेड हैं या डेफर्ड हैं तो वो सारी कवर्ड होती हैं। लेकिन जहाँ तक अधिवक्ताओं के मामले में अगर हम क्वेश्चन करें तो अधिवक्ताओं का रोल बहुत डिफरेंट होता है, क्योंकि अधिवक्ता जो होता है वो कोर्ट के लिए कोर्ट का ऑफिसर है और वो माउथ पीस नहीं है केवल क्लाइंट का। उसको कानून के हिसाब से अपने जैसा केस है उस उसके अपने क्लाइंट को, मुवक्किल को रिप्रेजेंट करना होता है, ना कि मुवक्किल के फेवर में जो भी जैसा भी हो जीतने के लिए कुछ भी बोले। और अल्टीमेटली किसी केस का रिजल्ट जो होता है वो अधिवक्ता के ऊपर नहीं होता है, वो अल्टीमेटली कोर्ट डिसाइड करती है।
नहीं, वो ठीक है, लेकिन अब तो कोर्ट खुद ही ये सवाल पूछ रही है कि अगर कोई फीस ले ले वकील और पेश ना हो तो ये क्या पूरा मामला है? सेवाओं में वकील क्योंकि वो फीस लेते हैं तो सवाल यह है कि सर्विसेज में वकील क्यों नहीं आएंगे?
देखिए, सर्कमस्टेंसेस बहुत बार वकीलों के केस में ये होता है, मान लीजिए कोई अगर वकील दो केसेस कर रहा है, एक कोर्ट में ऑलरेडी आर्ग्यू कर रहा है और दूसरी कोर्ट में पुकार हो गई, बुला लिया कोर्ट में, तो वो ए, उस कोर्ट को छोड़ करके जा नहीं सकता जब तक कोर्ट परमिशन ना दे। ऐसे केसेस में अगर कोई डिफ़ॉल्ट है वकील की तो वो क्या सर्विस की कैटेगरी में डिफ़ॉल्ट में माने, क्योंकि अगर आप अपनी आपकी नेग्लिजेंस है तो एक मुद्दा है, लेकिन अगर आप किसी कारण से नहीं पहुंच पा रहे हैं तो वो देखना जरूरी है। और उसके लिए एडवोकेट एक्ट में अपने आप प्राविधान है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया है जिसमें जिसमें बार काउंसिल ऑफ इंडिया देखती है कि किस तरीके का मामला है, क्या वकील की नेग्लिजेंस है या नहीं है। इसके लिए एक अलग अधिवक्ता में अगर उस तरीके से होगा तो कोई भी वकील सेवा देने में उसको बहुत प्रॉब्लम होगी।
तो ये जो मुद्दा है, ये मुद्दा क्या है जो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है?
जो आज का मुद्दा है वो 2007 में नेशनल कमीशन ने एक जजमेंट दिया था जिसमें वकीलों की सेवाओं को भी सेवा के आधार पर लाए थे और उसमें ये कहा था कि वकीलों की अगर नेग्लिजेंस है किसी सेवा में तो उसको भी कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में कवर करेंगे।
तो उस पर स्टे सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया था। अब ये जो हियरिंग है इसके कितने महत्वपूर्ण है वकीलों के लिए, खासतौर पर जो प्रोफेशन के लिए और जो क्लाइंट है उनके लिए?
देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है क्योंकि जैसा कोर्ट डिसाइड करेगी उसके हिसाब से होगा कि ये वकीलों की सर्विसेज कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में आएंगी या नहीं आएंगी। अगर आती हैं तो ऑब्वियसली सारे वकील का जो भी सेवा होगी, जब भी नेग्लिजेंस का मामला उठेगा या कोई भी क्लाइंट जाना चाहेगा तो वो आगे कंप्लेंट कर सकता है। अगर कोर्ट इसको अपील को अलाउ कर देती है और उसकी सेटिस्फाइड कर देती है नीचे के जजमेंट को एनसीडीआरसी के, तो उस केस में फिर वकीलों के अगेंस्ट कोई कार्रवाई नहीं हो सकेगी। तब उस केस में केवल यही आपके पास रिलीफ होगी कि अगर कोई नेग्लिजेंस का मामला है कुछ है तो एडवोकेट्स एक्ट के अंतर्गत जा सके।
तो बहुत बहुत धन्यवाद। तो साफ तौर पर एक बड़ा मामला है, काफ़ी इसका असर भी होगा और सुप्रीम कोर्ट में इस मुद्दे पर सुनवाई लगातार जारी है। नई दिल्ली से सुशील राठी के साथ Ashish Bhargava, NDTV India.